जनताव पुलिस बिभाग के मद्दे सामजस्य स्थापित करने के उदेशे से पुलिस लाइन मंडी में एक बैठक का आयुचिन किया गया जिसमें विपार मंडल व अन्य संस्थाओं की सरस्य ने भाग लिया और शहर में पेश आने वाली समस्याओं को भी भाग के समक्ष बताय की अकसर लोग पुलिस को जानकारी प्रदान करने से कतराते हैं जिसके लिए जनताव पुलिस बिभाग के मद्दे सामजस्य से होना आवशक है उन्होंने बताय की बैठक के दुरान लोगों ने शहर में पेश आने वाली समस्याओं को विभाग के समक्ष उजागर कि पुलिस लाइन में जो कमक्षा हो गया उसमें हुआ इसमें कम से कम चलिए जासादियों ने इसालिया तो इस सवा के दुरान बहुत सारी ऐसे समस्याओं लोगों ने हमारे नोटिस में लाई जिनका हम अपने जो पुलिस बिभाग है उसके बेक्तिकत रूप में उनका समस् कर सकते हैं तो आज का जो पुलिक के साथ हमारा संबादरा बहुत ही महत्वपुन और अच्छा रहा है और आशरकताओं की बिभिशिय में पुलिस के प्रती जंता बिना किसी निस्विंग कोच के आगे आएगी और जो हमारी एक समस्यारती है साक्षे जब हम चाहिए कोई गोहा के रूप में तो लोग बहुत पुलिस को किनारा करके अपना रास्ता नापते हैं प्रतु आज जो लोगों के साथ हमने संबाद किया है उसमें ये लोग जो सवा में थे हाईर उन्होंने ये हमें मदलब इंशोर किया है कि वो कभी भी पुलिस को ऐसी समस्यानिया ने देंगे शहर में कि वो इस चीज से कि पुलिस उनको जनता ने पुलिस को स्पोर्ट नहीं किया उन्होंने का कि मंदी पुलिस लोगों की मदद करने के लिए हमेशा ततपरता के साथ कारे करती है और आगे भी करती रहेगी साथ ही उन्होंने यादायात व्यस्ता को भी त्रा करए जाकर स्पोट में तो यही है आज अप्टा लोगों की समस्या रही है कि आजा आ कि जादा समझ्मी इसे यहां जा रहती है यह के फोकिस किया है हमने पिशले Sr realities समंदित द्र हीं प्लाब में मीटिंग बह यह इन समस्ययों का सभिटिंग rappelle ँवೆ है 40 सदस्यों ने भाग लिया कैमरा पर सन्यूगल के साथ ब्यूर रिपोर्ट के चैनल मंडी